हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैजिक रेसिपी आज हम बनाएंगे भूंदी रायता यह बहुत इजी और सिंपल रेसिपी है और यह बहुत टेस्टी बनती है तो चलिए इस रेसिपी को देखते कैसे बनाए जाता है इसके लिए मैंने लिया है 200 ग्राइब के करीब बेशन बेकिंग सोडा चार बरी चमच ओयल चॉप्ट ग्रीन चीली एक चमच लाल विर्ज पॉडर चॉप्ट कुरियंडर लेप्स आधा चमच ब्लाक पेपर पॉडर आधा चमच चाट मसाला एक छोटी चमच जीरा पॉडर बेता चमच ब्लाक पेपर पॉडर की। एक बोल में सबसे पहले हम बेशन अधी इसके साथ ही हम दो चमच तेल एड कर देंगे और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम एक ही बार में ज्यादा पानी नहीं डालेंगे इसका हमें ना तो ज्यादा थिक ना ज्यादा लूज बैटर तियार करना है अब इसमें एक फोर टीस्पून के कारी बेकिंग सोडा एड़ कर देंगे और इसे एक ही राइक्स में अच्छी से मिक्स कर लेंगे इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए अब चे रहेंगे गैस में कढ़ाई उसमें डाल देंगे हम ऑईल अभी हम ज्यादा यूज करेंगे इसके उपर हम थोड़ा सा बैटर डालके इसको हम चारो साइट घुमाते हुए डालेंगे अब देख सकते हैं कि हमारा बुंदी कितना गूल गूल पनाया है इसे अब हम इसे एक चन्नी में निकाल लेंगे जिससे कि इसका एक्स्ट्रा ओयल निकल जाएगा अब देख सकते हैं कि हमारा बुंदी रेडी है अब हमें एक बॉल में डालेंगे दही और दही को हम अच्छे से विस्कर से स्मूथ कर लेंगे अब हम इसमें आधा कप के करीप पानी एड़ करेंगे पानी डाल के विए हमें विस्कर से अच्छे से मिक्स करना है जिससे कि यह स्मूथ बने अब डाल देंगे बुंदी चाट मसाला जीरा पॉडर ब्लाक वेपर पॉडर ब्लाक सॉल्ट इसे हम टेस्ट के कॉर्डिंग डालेंगे ग्रीन चीली कोरियंडर लेव्स और सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसके उपर अबर मराई और रेड चिली पॉडर का तरका लगा देंगे गानिशिंग कर देंगे हमारा बुंदी राइता रेडी है अगर यह रेस्पी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब पढ़ना ना हो ले थैंक्स पूर वाचिंग में वीडियो